आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि फ़ोनपे एप्लीकेशन को आधार कार्ड से कैसे चालू करें। यानी कि आपके पास आपके बैंक अकाउंट का ATM कार्ड आपको अभी तक नहीं मिला है या आपको रिसीव नहीं हुआ है और आपके पास सिर्फ आधार कार्ड है, तो आप अपने आधार कार्ड से अपना फ़ोनपे एप्लीकेशन कैसे चालू करेंगे, कैसे अपना यूपीआई पिन सेट करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं कि बिना ATM कार्ड के अपना फ़ोनपे एप्लीकेशन आप चालू कर सकते हैं, कोई भी आपको परेशानी नहीं मिलेगी। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में लेटेस्ट वर्जन का फ़ोनपे एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। अगर आपने पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है तो उस एप्लीकेशन पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और उस पर डिलीट पर क्लिक करके अपने फ़ोनपे एप्लीकेशन को डिलीट कर देंगे। उसके बाद आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लेटेस्ट वर्जन का लिंक दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपको इस मिलेगा टाइटल और आप इस टाइटल पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा phonepe App link और आपको फिर इस लिंक पर क्लिक करना होगा। अगर आप इस लिंक पर क्लिक करके एक नया अकाउंट बनाएंगे, चाहे आप आधार से बनाएं या आप ATM कार्ड से, आपको मिलेगा पचास रुपये का कैशबैक एक नया अकाउंट बनाने का। तो बस आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको वेट करना होगा, आपका ओपन हो जाएगा प्ले स्टोर एप्लीकेशन और आपको फिर यहाँ से अपने मोबाइल में यहाँ पर फ़ोनपे एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है लेटेस्ट वर्जन में। अब यहाँ पर आप आसानी से अपना आधार कार्ड से ही अकाउंट बना पाएंगे। तो बस आपको अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर अपना वो मोबाइल नंबर डालेंगे जो आपके बैंक अकाउंट में लिंक हो। तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं और उसके बाद मिलेगा प्रोसीड बटन और आपको फिर इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने आपके मोबाइल नंबर पर एक चार डिजिट का अंक आया होगा। वो अंक आप यहाँ पर डालेंगे, यानी कि ओटीपी, तो वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। जैसे आप वो यहाँ पर डाल देंगे, उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके पास पाँच अंक का भी ओटीपी आ सकता है, तो वो भी आप यहीं पर डालेंगे और उसके बाद मिलेगा when using this app और आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद परमिशन आ रही है तो कुछ परमिशन अलाउ करना पड़ेगा। अब आप यहाँ पर अपनी बैंक अकाउंट को लिंक करेंगे तो अभी आपको यहाँ पर आ जाना है बैक। जैसे आप बैक आ जाएंगे, आपका फ़ोनपे एप्लीकेशन चालू हो चुका है, जैसा कि आप देख लीजिएगा। अभी आप देख सकते हैं कि फ़ोनपे हमारा चालू हो चुका है, लेकिन अभी आपका बैंक अकाउंट ऐड नहीं है। तो बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा चेक बैंक बैलेंस, या मिलेगा आपको ऐड बैंक अकाउंट। अगर ये बाई चांस यहाँ से हट जाता है तो फिर आपको चेक बैंक बैलेंस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये वाला पेज निकल कर आ जाएगा।
अब यहाँ पर दिखाई देगा ऐड बैंक अकाउंट, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अब आपको ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका मोबाइल नंबर दिखाई देगा। अब आपका कौन सा बैंक अकाउंट है, आपको अपना बैंक अकाउंट चूज करना होगा। तो हमारा है एस बी आई बैंक, तो हम यहाँ पर अपना S B I bank choose करेंगे। जैसे हम चूज करते हैं हमारा जो अकाउंट होगा वो यहाँ पर अभी फाइंड होकर आ जाएगा, देख लीजिएगा। अब आपका कौन सा बैंक अकाउंट है आप चूज करिएगा। हमारा ये वाला मोबाइल नंबर हमारे दो बैंक अकाउंट में लगा है, यानी कि एक हमारे और एक हमारे ब्रदर के, आप समझ सकते हैं। तो हम यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट को चूज करते हैं और उसके बाद नीचे मिलेगा आपको कंफर्म ऑप्शन। फिर आपको यहाँ पर कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप कंफर्म पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा आठ all set for UPI payment. यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन सेट करना होगा। यूपीआई पिन सेट करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेट यूपीआई पिन। हमारा यहाँ पर आ रहा है रीसेट यूपीआई पिन, लेकिन आपके सामने आएगा सेट यूपीआई पिन। फिर आपको सेट यूपीआई पिन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे, एक आ जाएगा आधार कार्ड का और एक आ जाएगा ATM कार्ड का। आपको अपने आधार कार्ड को सेलेक्ट करना होगा इस तरीके से और उसके बाद नीचे आ जाएगा आपको कंटिन्यू। जैसे आप एक कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका एक प्रोसेस होगा। यहाँ पर आपका आधार नंबर आपसे पूछा जाएगा, आपके आधार के सबसे पहले के छः अंक आपसे पूछे जाएंगे। जैसे कि ATM कार्ड में क्या होता है कि ATM कार्ड के आखिरी के छः अंक पूछे जाते हैं, इसी तरीके से आधार कार्ड के सबसे पहले के छः अंक आपसे पूछे जाएंगे। तो हम यहाँ पर अपने आधार कार्ड के सबसे पहले के छः अंक एंटर करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू। जैसे आप कंटिन्यू करेंगे आपको एसएमएस की परमिशन अलाउ करना होगा और उसके बाद आपका एक एसएमएस वेरिफिकेशन होगा और आपका जो यूपीआई पिन होगा वो सेट करने के लिए आपसे बोला जाएगा। तो हमारे पास एक ओटीपी आएगा, यहाँ पर बोला जाएगा enter six digit Aadhaar OTP. Aadhaar card की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो हमें यहाँ पर एंटर करना होगा। तो हम थोड़ा सा इंतजार करेंगे, अभी हमारे पास ओटीपी आ जाएगा। तो हमारे पास आधार का ओटीपी आ चुका है, जैसा कि मैंने फिलअप भी कर दिया है। अब यहाँ पर आपको दिखाएं तो यहाँ पर देख सकते हैं आधार की तरफ से हमारे पास एक ये ओटीपी आया हुआ है। हमारे पास बैंक की तरफ से भी ओटीपी आया हुआ है, तो बैंक का भी ओटीपी हमें इंटर करना पड़ेगा। तो बैंक का ओटीपी आया है 827 और आठ सौ बावन। तो यहाँ से राइट करेंगे, यहाँ पर बैंक का ओटीपी डालेंगे आठ सौ सत्ताईस आठ सौ बावन। हमारा यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा, देख सकते हैं। उसके बाद मिलेगा राइट बटन और आपको फिर राइट बटन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा set six digit UPI pin. अब आपको जो भी अपना यूपीआई पिन बनाना हो या आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा, कुछ इस तरीके से आप डालेंगे। लेकिन एक बात याद रखना कि जो आपका यूपीआई पिन बनेगा वो आपका स्ट्रांग होना चाहिए ताकि किसी को पता न चले, नहीं तो आपका यूपीआई पिन कोई भी पता कर लेगा तो आपके बैंक से पैसे भी निकाल सकता है, क्योंकि इसी पिन से अपना बैलेंस आप चेक करेंगे और कहीं पर भी पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, भेजने हैं, तो यही पिन आपको इंटर करना होगा। तो हम यहाँ पर इसे करते हैं कट और एक कठिन अपना यूपीआई पिन हम बना लेते हैं और उसके बाद करेंगे राइट। फिर से अपना यूपीआई पिन हम कंफर्म करेंगे और उसके बाद करेंगे राइट। आप अपना राइट करेंगे, आपका यूपीआई पिन एक नया बन जाएगा। तो अब आपका जो फोन पे एप्लीकेशन होगा कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है कि यहाँ पर दिखाई देगा बैंक बैलेंस चेक और आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज आएगा। अब आप जो भी अपना यूपीआई पिन सेट किए हैं उस यूपीआई पिन से आप अपना बैलेंस चेक कर पाएंगे। बैलेंस चेक करने के लिए अपने बैंक पर हम क्लिक करते हैं। बैंक पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपसे बोला जाएगा कि आपको अपना यूपीआई पिन इंटर करना होगा, तो हम यहाँ पर अपना यूपीआई पिन इंटर कर देते हैं और उसके बाद राइट करेंगे। अब हमारे बैंक में जितना बैलेंस होगा वो यहाँ पर दिख जाएगा। देख सकते हैं कि हमारे बैंक का बैलेंस यहाँ पर दिख चुका है। तो कुछ इस तरीके से अपना बैंक बैलेंस भी आप चेक कर सकते हैं। पैसे ट्रांसफ़र करने हैं तो यहाँ से आप पैसे को ट्रांसफ़र कर पाएंगे और आप मोबाइल का रिचार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर पाएंगे। बिजली का बिल जमा करना चाहते हैं तो व्यू ऑल पर क्लिक करेंगे और आप बिजली का बिल भी आप जमा कर सकते हैं। तो मैंने आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि कैसे आपको अपने आधार कार्ड से अपना फ़ोन पे एप्लीकेशन चालू करना है। लेकिन एक बात याद रखना, हो सकता है कि आपके किसी बैंक में आपको आधार का ऑप्शन ना मिले, क्योंकि अभी सारे के सारे बैंक में आधार यूपीआई ऑप्शन नहीं आया है। तो हो सकता है कि आपका जो बैंक अकाउंट हो या आपका बैंक हो उसमें आधार यूपीआई ऑप्शन ना हो, तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा एक महीने या आपको दो महीने का। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, फ्री में अर्निंग करना चाहते हैं तो एक बार हमारे टेलीग्राम चैनल को भी चेकआउट कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।